Subscribe to my channel for more amazing content.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में Lenovo Legion 5 Pro के इंडिया में कौन से कौन से वेरिएंट्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे उसके बारे में जो है थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं, तो बने रहिए मेरे इस वीडियो में आखिरी तक। सबसे पहली बात दोस्तों, यहाँ पे कलर चॉइस आप लोग देख सकते हैं कि जो कलर चॉइस है दो आप लोगों को मिलेंगी, एक व्हाइट वाला मिलेगा और एक दूसरा जो है ग्रेइश कलर का जो है मॉडल यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। Now difference दोस्तों अलग-अलग वेरिएंट्स में कुछ ज्यादा नहीं है, जो बेस डिफरेंस आ जाता है यहाँ पे ग्राफिक कार्ड का। Now as of now जो है यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए इंटेल वाले वेरिएंट्स का ही इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ और इंटेल वाले वेरिएंट्स में दोस्तों एक ही प्रोसेसर चॉइस आप लोगों को मिलती है, that is Intel core i seven eleven thousand eight hundred H forty five watt Tiger Lake processor, जो कि 11 मई को ही जो है लॉन्च हुआ था दोस्तों। सिर्फ वही वाला ऑप्शन है, i5 वाला भी कोई ऑप्शन आप लोगों को देखने को नहीं मिलता इंडिया में। ग्राफिक कार्ड दो चॉइस है दोस्तों, RTX 3060 वाला ऑप्शन देखने को मिलता है और दूसरा जो चॉइस है RTX 3070 वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। As of now RTX 3050 Ti वाला जो ऑप्शन है दोस्तों मुझे कहीं पे भी देखने को नहीं मिल रहा है। इसका एक फंडामेंटल लॉजिक मैं यहाँ पे बता सकता हूँ दोस्तों। एक रीजन ये हो सकता है कि RTX 3050 Ti वाला जो ऑप्शन है सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को AMD वाले प्रोसेसर के साथ में देखने को मिले, जिसकी गुंजाइश दोस्तों बहुत ही ज्यादा कम है। लेकिन दूसरा जो सबसे बड़ा मेन रीजन है फ्रेंड्स, जो कि मैं समझ सकता हूँ, Lenovo Legion की जो भी सीरीज लॉन्च होती है दोस्तों, जैसे कि पिछले साल लॉन्च हुई थी, तो उसमें ये लोग प्रॉपर सेगमेंटेशन करते हैं। आप खुद ही सोचिए दोस्तों, अगर Lenovo Legion 5 Pro में RTX 3050 Ti वाला मॉडल अगर ये लोग इंडिया में लेके आते हैं तो Lenovo Legion 5 के जो भी मॉडल्स होंगे दोस्तों उसको जो है in fact higher end models भी होंगे, उसको कोई देखेगा तक नहीं, क्योंकि Lenovo Legion 5 Pro में आप लोगों को जो है बहुत सारी चीजें जो हैं प्रीमियम क्वालिटी की देखने को मिलती है। तो प्रीमियम क्वालिटी के बारे में बात करूं तो सबसे पहले बात आती है दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले आप लोगों को यहाँ पे एकदम टॉप नॉच देखने को मिलने वाली है। बाय the way दोस्तों, यहाँ पे जो डिस्प्ले है ये क्वाड एचडी रेजोल्यूशन से भी ऊपर की आप लोगों को देखने को मिलती है। Sixteen is to ten aspect ratio आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है। डॉल्बी विजन इनेबल्ड डिस्प्ले है दोस्तों, जो कि 165 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आती है और पैनल ब्राइटनेस यहाँ पे 500 निट्स आपको देखने को मिलती है। और जो स्क्रीन साइज है दोस्तों that is whopping 16 inch. Now power adapter की बात करता हूं दोस्तों, तो यहाँ पे भले ही इन लोगों ने जो है चॉइसेस दो आप लोगों को दी हुई है, लेकिन जब मैंने ऊपर वेरिएंट्स देखे तो वहां पे भी RTX 3060 वाले में भी आप लोगों को जो है 300 वॉट का ही जो है पावर अडेप्टर देखने को मिलता है। एंड बाय the way दोस्तों, आप मेरे इस वीडियो तक यहाँ तक पहुंच ही चुके हैं तो मेरी आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट रहेगी कि मेरे चैनल को जो है जरूर सब्सक्राइब करें। क्वालिटी ऑफ पोर्ट सिचुएशन काफी ज्यादा अच्छी निकल कर आती है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे सामने देख सकते हैं। थंडरबोल्ट 4 के ही आपको जो है यहाँ पे दो पोर्ट देखने को मिलते हैं, जहां पे दूसरे laptop HDMI 1.4 provide कर रहे हैं, यहाँ पे HDMI 2.1 आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये सारी छोटी-छोटी चीजें जो हैं कहीं ना कहीं इसकी कॉस्ट को काफी ज्यादा एलिवेट। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन की, तो सबसे पहले कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे आप लोगों को RTX 3070 की देखने को मिलेगी, जो कि सिक्सटीन जीबी रैम के साथ में आती है। इसका एक और वेरिएंट है फ्रेंड्स, वहां पे आप लोगों को थर्टी टू जीबी रैम देखने को मिलती है। और एक और वेरिएंट यहाँ पे निकल कर आता है दोस्तों RTX 3060 का। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को सिक्सटीन जीबी वाला ही वेरिएंट मिलता है, थर्टी टू जीबी रैम वाला वेरिएंट नहीं है। नाउ कुछ ऐसे स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशंस जो कि अक्रॉस द बोर्ड सेम है और इस laptop की कीमत जो है एकदम हाई पे पहुंचा देंगे। सबसे पहला आता है दोस्तों यहाँ पे एसएसडी। सब में एक टेराबाइट की फुल फ्लेज्ड स्टैंडर्ड एसएसडी आपको मिलती है, कोई ड्रामा नहीं है यहाँ पे हार्ड डिस्क का। बाय द वे दोस्तों आप एसएसडी आगे चल के अपग्रेड भी कर सकते हैं क्योंकि दूसरा एनवीएमई स्लॉट जो है आप लोगों को खाली मिलता है। फिर दूसरी चीज निकल कर आती है दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले की, तो display across the board same है जिसके स्पेसिफिकेशंस मैंने आप लोगों को अभी कुछ देर में बताए। Battery across the board 80 watt hour की आप लोगों को देखने को मिलती है दोस्तों। Case material across the board जो है यहाँ पे चाहे आप इसका टॉप ले ले चाहे आप इसका बॉटम ले ले, पूरा मेटालिक जो है दोस्तों यहाँ पे एल्यूमिनियम से आप लोगों को देखने को मिलता है। नाउ एक और चीज यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ दोस्तों, एमएस ऑफिस किसी में भी आप लोगों को जो है ट्रायल वाला वर्जन नहीं मिल रहा है, फुल फ्लेज्ड वर्जन आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो वो भी जो है थोड़ा बहुत कॉस्ट यहाँ पे ऐड कर देगा। Now RTX 3060, 3070 वाले laptop आप लोगों ने मार्केट में बहुत देखे होंगे दोस्तों, लेकिन सबसे हाईएस्ट टीजीपी वैल्यू वाला है इसी आरटीएक्स सीरीज की होने वाली है इन Lenovo Legion 5 Pro। तो यहाँ पे RTX 3060 जो है दोस्तों 130 वॉट पे रेट किया गया है और RTX 3070 जो है वो 140 वॉट पे रेट किया गया है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि जो परफॉर्मेंस आपको लोगों को यहाँ पे मिलने वाला है वो काफी ज्यादा अच्छा देखने को मिलने वाला है। नाउ AMD वाले वेरिएंट्स का दोस्तों मैंने पिछले कुछ महीने पहले ही एक वीडियो बनाया हुआ था, तो वहां पे जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली वहां पे आप लोगों को AMD में Ryzen 7 वाला कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगा। तो ग्राफिक कार्ड की जो भी कुछ डिटेल्स आएंगी मैं आगे आने वाले कुछ जो भी वीडियोस होंगे मैं उसमें आप लोगों को धीरे-धीरे दे दूंगा। Thank you, have a nice day friend.